Audio Jungle.
Hey guys, welcome back to a new blog. I hope कि आप लोग होंगे सेफ एंड हेल्दी एंड हम लोग भी सब यहाँ पे अच्छे हैं एंड आप लोग भी सब अच्छे ज़रूर होंगे। एंड आज का जो ब्लॉग है गाइस वो मैं मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ। एंड नॉर्मली जो मेरा मॉर्निंग रूटीन है वो एज़ यूजुअल सेम ही रहता है। बाबू को पढ़ाना, मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट, झाड़ू लगाना, बिस्तर क्लीन करना, कपड़े फोल्ड करना, नहाना, पूजा करना, यूजुअली ऐसा ही रूटीन होता है, सबका ही होता है, आगे पीछे सबका एक ही होता है। बट मैं थोड़ा सा ब्लॉग में नया चीज़ ऐड करने की कोशिश करती हूँ हर बार। आप लोगों को थोड़ा सा भी दिखता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा मेरा एफर्ट। तो अभी जो है मैं मॉर्निंग का अपना ब्रेकफास्ट कर रही हूँ एंड साथ ही साथ बाबू को भी करवा रही हूँ। एंड क्योंकि बाबू ने जो है सुबह का हॉर्लिक्स बिस्किट खा लिया है एंड अभी जो है ऑलमोस्ट 10:30 बज रहे हैं, तो 10:30 बजे मैं उसको थोड़ा हैवी ब्रेकफास्ट कराती हूँ। एंड पराठे एंड आलू की सब्जी है, थोड़े से मिक्सचर भी है। एंड ये मेरी ननद आई है जो कि पढ़ते वक्त बाबू थोड़ा सा बदमाशी करते करते जो है मेरी ननद से बात भी कर रहा है, साथ ही साथ मैं भी थोड़े गप्पे मार रही हूँ। आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है कि नहीं बताइएगा, जब बच्चे पढ़ने बैठते हैं तब कोई आ जाता है तो बिना बात किए आप रह भी नहीं सकते, साथ ही साथ आप लोगों को बच्चे को भी ध्यान देना पड़ता है, तो बहुत ही मुश्किल होता है एक मॉम का लाइफ हो, आप लोगों को समझ में आता होगा। मॉर्निंग के बाद जो है डायरेक्ट मैं आप लोगों को लंच के टाइम मिल रही हूँ। और लंच में क्या क्या बना है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। सबसे पहले बना है चावल प्लेन, स्टीम राइस एंड आलू का भरता बना है, दो अलग अलग प्रकार के, मतलब थोड़ा ज़्यादा मिर्ची वाला मेरा एंड कम मिर्ची वाला बाबू का। Then उसके बाद पापड़ थोड़े से फ्राई हुए हैं, then मसूर की दाल है एंड ऑमलेट बना हुआ है, अनियन एंड मिर्ची वाला ऑमलेट मेरा एंड जो प्लेन वाला ऑमलेट है वो बाबू का है। एंड बाबू भी यहाँ बैठ चुका है लंच करने के लिए एंड मैं ही ज़्यादातर बाबू को बैठा के अच्छे से लंच करवाती हूँ। एंड एक चीज़ आप लोग नोटिस कर रहे होंगे कि बाबू का एक आँख जो है थोड़ा सा फूला हुआ है, सूज गया है। क्या रीज़न है नहीं रीज़न है वो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, फिर भी जो है मैं एलर्जी का मेडिसिन उसको खिला रही हूँ, देखती हूँ कि ठीक होता है कि नहीं। एक दिन जस्ट मैं खिला के उसको देखूँ कि अगर इम्प्रूव हो रहा है तो ठीक है, नहीं हो रहा है तो मैं डॉक्टर के पास ले जाऊँगी। बट जब मैं वीडियो को एडिट कर रही हूँ तब तक बाबू का जो सूजन है वो थोड़ा बहुत कम हो चुका है, तो मैं सोच रही हूँ और एक दिन मैं एलर्जी का दवाई खिला के जो है बाबू का जो सूजन है वो टोटली ख़त्म कर सकती हूँ। Then उसके बाद जो है मैं इवनिंग में मतलब ऑलमोस्ट 4 साढ़े 4 बज रहे थे, तब बाबू को मैं फिर से पढ़ाने के लिए बैठी आई हूँ। थोड़ा सा होमवर्क बाकी था ट्यूशन जाने से पहले, तो इसलिए जो है बाबू को मैं होमवर्क करा रही हूँ। साथ ही साथ जो कपड़े हैं जो फोल्ड करने हैं मुझे वो मैं फोल्ड कर रही हूँ, because सुबह को जो है कपड़े धुले हुए थे जो अच्छे खासे सूख चुके हैं, क्योंकि वेदर यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग हॉट वेदर है। इसके चलते एक ही दिन में 2-3 घंटों में कपड़े बहुत अच्छी तरीके से सूख जाते हैं, चाहे आप कभी भी वॉश करके क्यों ना डाले हो उनको। तो इसलिए जो है सूख चुके हैं। अब मैं इनको जल्दी जल्दी फोल्ड कर लेती हूँ एंड अपने अपने जगह पे रख लेती हूँ। एंड आप लोगों का भी ये ड्यूटी होता है कि नहीं, कमेंट करके बताइएगा कि डेली बेसिस पे बस कपड़े धो एंड फोल्ड करके अपनी अपनी जगह पे रखो।
एंड वॉइस ओवर देते वक्त थोड़ी सी बैकग्राउंड नॉइज़ आप लोगों को आएगी तो प्लीज़ इग्नोर करना, क्योंकि चारों ओर घर है एंड शाम को मैं वीडियो को एडिट कर रही हूँ तो थोड़े बहुत आवाज़ जो है इधर उधर से आते रहेंगे एंड थोड़ा सा जो है माइक से भी आ रहा होगा, पता नहीं क्यों, देखना पड़ेगा, बट ज़्यादा नहीं आएगा, ये मेरा प्रॉमिस है। तो ऑलमोस्ट सारे जो कपड़े हैं वो मैंने फ़ोल्ड कर लिए हैं एंड उनको मैं अपनी अपनी जगह पे रख के जो है ये सबसे बड़ा काम जो है ख़त्म करना चाहती हूँ, क्योंकि ये जो काम है ना मुझे सही में बहुत ज़्यादा हेडेक लगता है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोगों को पसंद है कि नहीं कपड़े फ़ोल्ड करना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड गाइज़ आज के ब्लॉग में मैं आप लोगों के साथ जो है मेरा जो शोकेस का नीचे का सेक्शन का टूर दूंगी, क्या क्या रखा है, नहीं रखा है, कैसा रखा है, वो सारा कुछ शेयर करूँगी। तो देखना हो तो ब्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिएगा। शाम हो चुकी है तो शाम में थोड़ा सा स्नैक्स खाना तो बनता है। तो आज स्नैक्स में है समोसे, गांव के समोसे गाइस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है एंड प्योर वेज है, कोई भी खा सकता है इसे। एंड परमल मैंने लिया है, एक समोसे लिया है एंड मिक्सचर ले रही हूँ थोड़ा सा। एंड then उसके बाद जो है मैं उसमें अमेजिंग सा इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी जो है मस्टर्ड ऑयल। आप लोग भी मसाले, परमल मसाले या मूढ़ी मसाले में जो है मस्टर्ड ऑयल ऐड करते हैं कि नहीं, सरसों का तेल ऐड करते हैं नहीं कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से एक बार मिक्स कर लेती हूँ ताकि इसका जो फ्लेवर है एक दूसरे में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए, तो ही जो है इसका जो टेस्ट है वो उभर के आएगा। एंड फाइनली मैंने अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लिया है एंड अब हम लोग खाने वाले हैं। एंड क्योंकि अभी शाम हो चुकी है तो सबका स्नैक्स खाने का टाइम है एंड बाबू को अभी हॉर्लिक्स एंड बिस्किट खाने का टाइम है। तो चलिए इवनिंग का स्नैक्स कर लेते हैं, then उसके बाद जो है मैं शोकेस का टूर देती हूँ आप लोगों को।
हे गाइस, अभी जो है ऑलमोस्ट the second day है। हाँ, ये दूसरा दिन मॉर्निंग में मैं आप लोगों को साथ शेयर कर रही हूँ। Sokesh का मेरा जो छोटा सा टूर मैं देने वाली थी आप लोगों को नीचे का सेक्शन का मतलब यहाँ का, तो यहाँ का जो जो सामान है मैंने रखा हुआ है वो सब कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। एंड सबसे पहले जो है इसका एक प्यारा सा प्रिंट देख लो। एंड इसके ऊपर जो है प्लास्टिक चढ़ा हुआ है वो मैंने अभी तक नहीं निकाला हुआ है, क्योंकि इसको लिए हुए ही मुझे 3-4 महीने ही हुए हैं। इतने जल्दी मैं इसे ख़राब नहीं करना चाहती हूँ। एंड इसका जो ब्रांड है वो है गोदरेज का Sokesh है। इसका हैंडल कुछ इस तरीका का है। एंड अब मैं ओपन का करके दिखाती हूँ। इसमें दो सेक्शन दिए हुए हैं, ऊपर का सेक्शन में भी कपड़े हैं, नीचे के सेक्शन में भी कपड़े हैं। जो कि लेफ्ट साइड में जो है मेरे कपड़े हैं, डेली वेयर के कपड़े हैं, जो कि मैं डेली बेसिस पे पहनती हूँ कहीं मैं जाती हूँ तो। एंड घर के डेली वेयर तो बाहर रखे हुए हैं। एंड ये जो सेक्शन है वो टोटली मेरा हाफ है एंड हाफ बाबू का है। एंड ये मैं डेली बेसिस पे पहनती हूँ, कहीं पे भी जाती हूँ तो थोड़े बहुत आसपास में मार्केट जाती हूँ तो ये सारे कपड़े पहनती हूँ। Then उसके बाद जो है इधर का सेक्शन में बाबू के सारे कपड़े हैं डेली वेयर के, जो कि बाबू डेली बेसिस पे घर में पहनता है एंड साथ ही साथ स्कूल जब जाता है तब पहनता है, क्योंकि बाबू अभी छोटा वन में है तो उसको यूनिफॉर्म नहीं प्रोवाइड किया गया है, तो ये सारे कपड़े ही पहन के जाते हैं। एंड बहुत अच्छे कंडीशन में है तो ही मैं इसे स्कूल में भी पहना के भेजती हूँ, जो कि अच्छे लगते हैं। एंड अब चलते हैं नीचे के सेक्शन में, ताकि मैं आप लोगों को और अच्छे तरीके से डिटेल्स में बता पाऊँ कि नीचे के सेक्शन में क्या क्या रखा हुआ है मैंने।
एंड नीचे के सेक्शन में जो है मेरे सारे विंटर्स के रखे हुए हैं एंड बाबू के ये अच्छे वाले कंडीशन के सारे कपड़े रखे हुए हैं, जैसे अच्छे अच्छे जीन्स रखे हुए हैं, साथ ही साथ जो है साइड में अच्छे अच्छे टी शर्ट्स, कुर्ताज, पजामाज ये सब रखे हुए हैं, ताकि ये जो सारे कपड़े हैं कहीं घूमने वूमने जाने के टाइम में वो पहन पाए, जो कि बहुत अच्छे कंडीशन में है। And sorry for the background noises guys, I am so sorry for that. तो ये सारे जो कपड़े हैं बाबू के हैं, अच्छे वाले कपड़े हैं। एंड इधर वाले जो साइड के हैं वो सारे मेरे पुराने कपड़े एंड स्वेटर्स रखे हुए, जैकेट्स रखे हुए हैं। ये नीचे के दो जो हैं, ये वाले एंड ब्लैक वाला जो है वो दोनों ही स्वेटर हैं एंड ये जैकेट है जो कि विंटर्स में पहनती हूँ। एंड ये सारे गाउन्स हैं एंड ये एक मोटा वाला टॉवल रखा हुआ है जो कि मैं यूज़ नहीं करती हूँ। तो ये सेक्शन भी ऑलमोस्ट फुल हो चुका है, रखने का बिल्कुल जगह नहीं है। होपफुली मेरा जो नीचे का सेक्शन का टूर जो दिखाना था आप लोगों को दिखा चुकी हूँ मैं, अच्छा लगा होगा आप लोगों को। एंड कैसा लगा नहीं लगा बताइएगा कमेंट करके। एंड और एक वीडियो में मैं आप लोगों को बाकी का सेक्शंस का टूर दूंगी, अगर आप लोग कमेंट करके बताओगे तो ही मैं बताऊंगी, शेयर करूंगी, नहीं तो नहीं बताऊंगी, बोर नहीं करना चाहती हूँ ना आप लोगों को। तो होपफुली मेरा ये छोटा सा ब्लॉग जो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। कैसा लगा नहीं लगा बताइएगा, ताकि मैं इन फ्यूचर भी अमेजिंग सा ब्लॉग्स, थोड़े से नए नए चीज़ें मेरे ब्लॉग्स में इंक्लूड कर पाऊँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।